हेलो गाइस, जय हिंद। कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूँ आप बहुत अच्छे होंगे। तो बच्चों, आपके लिए ग्रामीण डाक सेवक की जो है आपकी वैकेंसी आ चुकी है। इसके बारे में पूरी बातें करेंगे। आपको पता होगा इतनी ज़्यादा वैकेंसी आई है, बहुत ज़्यादा वैकेंसी हैं और मोस्ट इंपॉर्टेंट है। बहुत सारे बच्चे जो है अभी जो दसवीं बारहवीं जिन्होंने की है, जो बहुत ज़्यादा इंतजार कर रहे थे इस वैकेंसी का, तो आपकी वैकेंसी आ चुकी है, अपकमिंग हो चुकी है। और आपकी रजिस्ट्रेशन फॉर्म कब से शुरू है, कब से नहीं, कितनी सैलरी मिलेगी, क्या क्या आपके लिए एलिजिबल हैं, वो सारी बातें इस वीडियो में करेंगे। चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो। देखिए, आपको पता होगा ग्रामीण डाक सेवक जो है ये है आपकी वैकेंसी है और ये सत्ताईस एक दो हज़ार तेईस में जो है ये नोटिफिक नोटिस आया हुआ है आपको। अगर आप जाएंगे तो डायरेक्टली आप इंडियन पोस्ट गार्ड जो है आपकी उस पर जाएंगे, पोस्ट ऑफिस की साइट पे, वहाँ पे जाके आपको डायरेक्टली ये पूरी पीडीएफ आपको मिल जाएगी। इस पीडीएफ को मैं अपने टेलीग्राम चैनल पे भी शेयर कर दूंगा, वहाँ पे जाके भी आप पूरी चीज़ें देख सकते हैं। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से जाकर आप इसको चेक कर सकते हैं। वहाँ से जाकर नहीं एप्लीकेशन फॉर्म ये यहाँ पे आपको ये मिल जाएगी, आपको ये साइट है, इस साइट पर भी आप क्लिक करेंगे तो भी आप वहीं पहुँच जाएंगे और आप वहाँ पर से जाकर चेक कर सकते हैं। तो बात करते हैं बच्चों इसके लिए। देखिए, एक्टिवेट फॉर्म रजिस्ट्रेशन जो एप्लीकेशन है आपका, रजिस्ट्रेशन एप्लीकेशन जो है स्टार्ट हो चुका है सत्ताईस जनवरी 2023 से 16 फरवरी 2023 तक आपके जो है इसमें फॉर्म मांगे जाएंगे, ये इन्होंने क्लियर कर दिया है। और बात करते हैं, बहुत सारे बच्चे कह रहे थे कि एज कब से स्टार्ट की जाएगी, कब से एज जो है मांगी जाएगी, तो जो फॉर्म की लास्ट डेट है सोलह फरवरी 2023, इस डेट को आपको पूरा अठारह साल का होना ज़रूरी है, ये वाली चीज़ आप याद रखें। इसमें आपको बताएंगे, एक तो बीपीएम की दो पोस्ट हैं, एक तो बीपीएम की है और एक आपकी डाक सेवक की है। बीपीएम जो है इसमें आपको यहाँ देख लीजिएगा, इसमें जो सैलरी के पैकेज देता है तो बारह हज़ार से शुरू होकर आपको उनतीस हज़ार तीन सौ अस्सी रुपये पैकेज सैलरी है। इसमें जो है डाक सेवक की दस हज़ार से शुरू होकर चौबीस हज़ार चार सौ सत्तर आपको इसमें मिलने वाली है बच्चों। ये बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट वैकेंसी है। बात कर लेते हैं आगे इसमें थोड़ी और। इसमें आपकी जो बीपीए की है फोर नंबर पे यहाँ पे देख सकते हैं आप, ये है आपकी, इसमें बताया गया है कि इस वैकेंसी के लिए, इस बीपीएम के लिए आपको जो है ब्रांच पोस्ट मास्टर है, ब्रांच पोस्ट मास्टर है ये, इसमें आपको क्या क्या करना है, इसमें सारी एलिजिबिलिटी दी है, क्या क्या आपके पास होना चाहिए, कैसे आपको काम करना है, ये सारी चीज़ें आप जाके पढ़ लीजिएगा। मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वहाँ पे जाके पढ़ सकते हैं। डाक सेवक के लिए क्या क्या चीज़ चाहिए, ये भी यहाँ पे एलिजिबिलिटी दी है कि क्या क्या चीज़ आपको चाहिए डाक सेवक के लिए, क्या क्या आपको काम करना है, वो सारी चीज़ें इसमें इन्होंने बताई हैं। बात करते हैं आगे एज लिमिट की। तो एज लिमिट आपको मैं बता चुका हूँ पहले ही, मैक्सिमम आपकी एज अठारह साल होनी चाहिए। अठारह साल कब होनी चाहिए? तो सोलह फरवरी, सोलह फरवरी को आपकी पूरी हो जानी चाहिए दो हज़ार तेईस को अठारह साल पूरी आपकी हो जाएगी, तो आप फॉर्म के लिए एलिजिबल हैं। बात कर लेते हैं मैक मैक्सिमम जो एज आपकी है वो आपकी है चालीस साल, और इसमें आपको ओबीसी ओबीसी यहाँ पे दिया हुआ है। इसमें एज रिलैक्सेशन जो आपको मिलने वाला है एसटी के लिए, ओबीसी के लिए, जो भी आपकी हैं, जो भी आपकी कैटेगरी है, आप यहाँ से जाकर चॉइस कर सकते हैं और अपनी एज जो है निकाल सकते हैं। ठीक है बच्चों, आगे चलते हैं, इसमें और बात कर लेते हैं।
देखिए इसमें आपको एक चीज़ और दी है यहाँ पे, अगर आप यहाँ पे देखोगे तो इसमें अदर जो है आपको क्वालिफिकेशन भी चाहिए। इसमें क्या चाहिए यहाँ पे, अगर यहाँ पे आप देखोगे क्वालिफिकेशन की जो, तो इसमें आपको सेकेंडरी हाई स्कूल आपकी चाहिए, हाई स्कूल आपकी होनी चाहिए। लेकिन इसमें एक चीज़ और शामिल कर दी इन्होंने, यदि हाई स्कूल में आपकी मैथमेटिक्स, एक तो मैथमेटिक्स आपके पास होना ज़रूरी है और एक इंग्लिश आपके पास जो होना ज़रूरी है। यदि आपने 10th क्लास में मैथमेटिक्स और इंग्लिश से की है तो आप इस फॉर्म के लिए एलिजिबल हैं। यदि आपने मैथ क्लास जो आपकी 10th क्लास है वो मैथमेटिक्स से या इंग्लिश से नहीं की है तो आप इस फॉर्म को नहीं भर सकते। इन्होंने यहाँ पे क्लियर मेंशन कर दिया और जाके आप पढ़ लेना। यहाँ पे आपको इसमें बताया है अगर आपको जो है कंप्यूटर की नॉलेज आनी चाहिए, इसका कोई डिप्लोमा नहीं मांगा है यहाँ से, इस वाले पोर्शन का कोई डिप्लोमा नहीं है, ये आपको नॉलेज होनी चाहिए, साइकिल चलाने की नॉलेज आपको आनी चाहिए और आपको कहीं भी रह सकते हैं, कहीं भी रह सकते हैं तो वो भी आपको पता होना चाहिए। एक इसमें जो बताया गया है आप किसी भी कल्चर के हों, जहाँ भी आप जाएंगे उस कल्चर की आपकी जो है आम जो है बोलचाल भाषा आपको आनी चाहिए, जिसका भी आप फॉर्म भरेंगे वहाँ का एलिजिबल ये चाहिए इनको। तो इसमें यहाँ पे सर कर दी इन्होंने, ये क्या है how to apply जो है, अप्लाई जो है आप ऑनलाइन ही फॉर्म इसमें भर सकते हैं। ये साइट इन्होंने दी है, यहाँ पे जाकर आप ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हैं, इसका ऑफलाइन फॉर्म नहीं है, ऑनलाइन फॉर्म आप भर पाएंगे इसका। बात कर लेते हैं इसमें एक चीज़ और इन्होंने मेंशन कर दिया, बहुत सारे बच्चे इससे लेकर कंफ्यूज हैं। इसमें ग्रेड दिया गया है, grade A one, grade A two, A B one, C one, और इसमें जो है ग्रेड पॉइंट दिए गए हैं, ग्रेड पॉइंट दिए गए हैं, यहाँ पे मल्टीपल जो है नंबर दिए गए हैं। क्या मतलब इसका, अगर आपकी मार्कशीट में ग्रेड ए है तो ग्रेड ए को टेन नंबर दिया गया है और टेन नंबर को आपको गुना करनी है नाइन पॉइंट फाइव से। जैसे इससे करोगे तो आपको नाइन नाइन्टी फाइव जो है परसेंटाइल जो है इसमें आपका परसेंटेज जो है ये आ जाएगा। तो इस तरीके से आपको फॉर्म जब भरना है वो भी इसी तरीके से भरना है। इसमें सारे एलिजिबिलिटी दी हैं कि जब आप फॉर्म भरेंगे तो उसमें आपको क्या करना है, इसमें ये कन्वर्ट करके लिखना है, डायरेक्टली बी ग्रेड या ग्रेड से नहीं भर सकते आप, आप अपने नंबर कन्वर्ट करके लिखोगे कि कितने नंबर हमारे यहाँ पे बन रहे हैं। तो इन नंबरों के आधार पे आपको फॉर्म भरना है। यदि आपने इस नंबरों के आधार पे फॉर्म नहीं भरा तो आपका फॉर्म जो है रिजेक्ट हो जाएगा, ये आपको समझने वाली बात है। तो इस फॉर्म को बहुत तरीके से आपको भरना है जिससे आपको प्रॉब्लम ना हो। तो बच्चों यहाँ तक ये जानकारी थी। एक जानकारी और दी है इन्होंने, यहाँ पे आप देखेंगे तो सेकंड नंबर का जो है ये इन्होंने कहा है एडिट और विंडोज़ एप्लीकेशन, यानी अगर आपके फॉर्म में कोई भी त्रुटि हो जाती है या आपको भरने में प्रॉब्लम हो जाती है तो उसे 17 फरवरी 2023 से 19 फरवरी 2023 के बीच ही ठीक करा जा सकता है, यानी तीन दिन आपका चलेगा। तीन दिन में आपको अगर फॉर्म में आपको करेक्शन करना है तो तीन दिन में ही आपको फॉर्म करेक्शन करना पड़ेगा, उसके बाद नहीं होगा। तो ये सारी चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी कि कैसे आपको करनी है और बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है। आप इसको जाकर, मैं आपको दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वहाँ से जाकर टेलीग्राम चैनल पे जाकर इसको पूरा पूरा पढ़ सकते हैं।
अगर मैं आपको इसमें पूरा बताऊंगा वीडियो लंबी हो जाएगी, लेकिन आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट जो भी बातें थी मैंने सारी बातें इसमें बता दी हैं। आपके फॉर्म भरने से लेकर आपकी एज से लेकर आपको क्या क्या काम करना है, किसकी पोस्ट है, वो सारी चीज़ मैंने यहाँ पे मेंशन कर दी है। तो बच्चों तैयार हो जाइए और बिगुल बच चुका है इसका। और इसमें एक चीज़ और बता दूँ, आपकी जो इसमें मेरिट के बेस पर जो है मेरिट लगेगी आपकी, तो मेरिट बेस पर जो है आपकी इसमें जो है मेरिट लगेगी। अगर आपके नंबर अच्छे होंगे तो मेरिट बेस, मतलब इसमें आपको कोई एग्जाम वगैरह नहीं देना पड़ेगा, डायरेक्टली आप मेरिट बेस पे जो है इसमें सिलेक्शन हो जाएगा आपका। अगर मेरिट में आपके अच्छे क्वेश्चन अच्छे नंबर हैं तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा इसमें। तो thank you for watching this video. Video पसंद आई तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें दोस्तों। धन्यवाद।